मैं उन दोनों को कहना चाहता हूं, kamalnath जी और दिग्विजय सिंह जी, आप दोनों सुन लीजिए, टाइगर जिंदा है। मैं कोरोना से ग्रस्त हो गया, अब दो टाइगर हो गए तो दो नहीं होंगे, ग्यारह हो जाएंगे। मैं कोरोना से ग्रस्त हुआ, लेकिन उस समय भी अस्पताल में मैं नौ दिन रहा, लेकिन उस समय भी, भी कोई विषय आया तो मैं बीडी शर्मा जी, शिवराज सिंह जी और मेरे भाजपा के एक एक कार्यकर्ता के साथ मैं संपर्क में था। यह सेवा भाव कोई खरीदा नहीं जा सकता। kamalnath जी और दिग्विजय सिंह जी, ये या तो आपके दिल में है या नहीं है। ये दिखावे का खेल नहीं होता, ये अंतरात्मा का खेल होता है। ये भाषण देने से नहीं होता, ये जमीन पर काम करने से होता है। ये उड़न खटोले के रोटर ब्लेड के धूल से नहीं होता, ये धूल खाने से होता है। और इनके कार्यकाल के बारे में तो मुझे कुछ कहने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप लोग और प्रदेश की जनता इनसे अच्छी तरह से वाकिफ है। शिवराज सिंह जी के साथ मेरा 2004 से रिश्ता रहा है, जब हम संसद में एक साथ होते थे। पहली बार एक रिश्ता बना बीडी शर्मा जी से, और यह अतिशयोक्ति नहीं होती है अगर मैं कहता हूं कि इतना ऊर्जावान प्रदेश अध्यक्ष, सत्य बोलने वाला प्रदेश अध्यक्ष, जिनकी वाणी में मां सरस्वती स्वयं विराजती हैं। मैं तो समझता था कि केवल शिवराज सिंह जी में वो खूबी है, पर बीडी शर्मा जी भी में, में भी उतनी ही क्षमता है। तो आज मैं कह रहा था जब आप बाहर थे बीडी शर्मा जी, कि ये सब लोगों ने आज हमारे भाजपा परिवार में प्रवेश किया है। इनका सम्मान रखना, इनका देखभाल करना और इनको काम पे भी लगाना, ये अब आपकी जिम्मेदारी। और मैं इतना गारंटी आपको देता हूं कि इस कमरे में एक एक बैठा हुआ व्यक्ति केवल पार्टी के प्रति संकलित होकर कार्य नहीं करेगा, लेकिन आपके कहने पर वीडी शर्मा जी और शिवराज सिंह जी, और मैं गारंटी लेता हूं कि आपके कहने पर अपना जी जान लगाने के लिए तैयार हो जाएगा। यहां बैठा हुआ एक एक व्यक्ति के पीछे एक पूरा समुद्र है, जज्बात है। सामान्य तौर पर आज राजनीति बहुत बदल चुकी है। जिन महान व्यक्तियों पर ऊपर हमने अब ये पुष्पांजलि की, उस समय में राजनीति अलग होती थी, आज राजनीति अलग हो गई है। लेन देन का रिश्ता हो चुका है। लेकिन मैं आपको गारंटी से कहता हूं कि यहां बैठा हुआ एक व्यक्ति लेन देन के आधार पर नहीं, लेकिन भावनाओं के आधार पर अपना खून भी देने के लिए तैयार होगा। यह भावना है, क्योंकि आसान नहीं है जैसे आपने कहा और हमारे लोकेन जी कहा है, लोकेन जी ने कहा सामान्य तौर पर इस देश में हमने बहुत देखा है, जो ये आरोप लगाते हैं ना कमरे में बैठे हुए लोग, मैं नब्बे दिन से सुन रहा हूं, नब्बे दिन से मैं सुन रहा हूं, पर मैंने एक दिन भी मुंह नहीं खोला। क्यों? क्योंकि जब देश, जब हमारा प्रदेश कोरोना का सामना कर रहा है, मेरा मुख्यमंत्री एक एक दिन बीस घंटे काम करके प्रदेश की सेवा कर रहा है, मेरा प्रदेश अध्यक्ष संगठन को लेकर एक एक घर तक राशन पहुंचा रहा है। इन कांग्रेसियों को कुछ करना नहीं, केवल अपना सत्ता कहां से खिसक गया उसी की लाज के पीछे ये पड़े हुए हैं नब्बे दिन से। बीडी शर्मा जी, आप और शिवराज सिंह जी इनको बाहर से जानते हैं, मैं इनको अंदर से जानता हूं। नब्बे दिन मैंने मुंह नहीं खोला। साठ दिन प्रधानमंत्री के द्वारा घोषित लॉकडाउन, और प्रधानमंत्री ने आदेश किया कि सब लोग भारत की सेवा में लगो। उदाहरण मेरा अध्यक्ष, उदाहरण मेरा मुख्यमंत्री, जो रात नहीं देखता, दिन नहीं देखता, साढ़े सात करोड़ जनता की बोझ अपने कंधों पे लेकर दोनों निकल चुके सड़क पर, और वहां एक के बाद एक तीर लगाया जा रहा है राजनीतिक।
क्या क्या नहीं कहा इन दोनों जोड़ियों ने साथ में मिलकर। मैं इन शब्दों का इस्तेमाल नहीं करता। जो कड़वापन महसूस हो रहा है कि कुर्सी कैसे चली गई, इनको चिंता madhya pradesh की नहीं। बीडी शर्मा जी और शिवराज सिंह जी, इनको चिंता madhya pradesh की नहीं, इनको चिंता साढ़े सात करोड़ की नहीं, इनको चिंता केवल अपना व्यापार। और नब्बे दिन में पूछना चाहता हूं, क्या ये घर से निकले सेवा के लिए? भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता सड़क पे था, कोई राशन दिलवा रहा है, कोई प्रवासी मजदूरों का देखभाल कर रहा है, ऊपर से नीचे प्रधानमंत्री, भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष, गृह मंत्री, मेरा मुख्यमंत्री, मेरा भाजपा का प्रदेश अध्यक्ष दिन रात एक कर रहा है सेवा में। मैं धन्यवाद देना चाहता हूं scindia foundation के मेरे कार्यकर्ताओं को भी, मेरे अनुपस्थिति में, क्योंकि लॉकडाउन था, एक एक गांव में, एक एक शहर में राशन बंटवाने का काम किया। मैं दिल्ली में लॉकडाउन में कैद था, लेकिन चार सौ साठ लोगों को देश के अनेक प्रदेशों में जहां अटके हुए थे, विदेश अटके हुए थे, उनको घर वापस लाने का काम किया। और आज मेरे congress के उस समय के साथियों ने क्या किया? यह है जनसेवा। अरे जब महामारी में सेवा नहीं कर सकते तो क्या कुर्सी पे बैठ के सेवा करेंगे ये?